हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता तीसरी का लेसन नंबर 27 भिंगरी इसको स्टडी करेंगे। तो एक छोटा सा लेसन है, भिंगरी यानी भौरा, जो बच्चे खेलते हैं, गोल गोल फिरता है। तो ऐका म्हणा, सुनो और कहो। एक होती मैरी, एक लड़की थी, उसका नाम था मैरी। तिला सापडली भिंगरी, उसको मिल गई एक भिंगरी, यानी एक भौरा उसको मिल गया। भिंगरी फिरवली गरगर, तो उसने उस भौरे को फिराया, गरगर करके उसमें आवाज़ आती है। भिंगरीला आली चक्कर, भौरा फिरते फिरते उसको चक्कर आने लगी। भिंतीला दिली तिने टक्कर, तो उसने जाके भिंत यानी दीवार, दीवार पर टक्कर मार दी, दीवार पर हिट कर दिया। आपने भी ये भिंगरी खेली होगी तो वो ज़्यादा करके कहीं भी जाके वो टकरा जाती है, तो उसको ऐसा मिसाल दिया कि उसको चक्कर आ गई। तो ये एक बहुत छोटी सी पोइट्री थी। इसका शब्दार्थ हम लोग देख लेते हैं, वर्ड्स मीनिंग। तो पहला है भिंगरी। भिंगरी यानी स्पिनिंग टॉय, घूमने वाला खिलौना, भौरा। दूसरा है फिरवने। फिरवने यानी उसको गोल घुमाना, टू स्पिन। तीसरा चक्कर। चक्कर यानी गिडीनेस, चक्कर आ जाना, गोल गोल फिरने से ज़्यादा करके आती है। चौथा भिंत। भिंत यानी वॉल, दीवार। पांचवा टक्कर। टक्कर यानी हिट, किसी से टकरा जाना जाकर। अब यहाँ पर इन्होंने ये दो फोटो दिया है, पहा ऐका म्हणा वाचा, देखो सुनो कहो और रीड करो। तो पहला पिक्चर है भिंगरी यानी भौरा, और दूसरा पिक्चर है भिंत यानी वॉल। अब इन्होंने दिया है चित्रे पहा गिरवा नावे पूर्ण करा। पिक्चर दिया है, उसको देखकर गिरवा यानी ट्रेस करो। हल्के में उन्होंने लिखा है, हमको डार्क में उसको पेंसिल से ट्रेस करना है उसी के ऊपर, और ये नाम को कंप्लीट करना है। तो पहला पिक्चर है भिंत, तो यहाँ भी और भी के आगे एक नुक्ता लगाया है, एक डॉट लगाया है, उसको मराठी में कहते हैं अनुस्वार। तो यहाँ पर न की आवाज़ निकलती है। भी के अगर, भी के आगे अगर अनुस्वार लगा है तो भिंत ऐसा पढ़ेंगे उसको। और दूसरा है मुंह के ऊपर अनुस्वार है तो मूंगी, एंट। तीसरा है ची के ऊपर अनुस्वार है तो चिंच, न की आवाज़ लगाएंगे, चिंच यानी इमली। चौथा है क के ऊपर अनुस्वार है तो कंगवा, कंगवा यानी कोम्ब, कंगई। अब इसके बाद है अक्षरे जोड़ा शब्द वाचा लिहा। अब यहाँ कुछ वर्ड्स दिए हैं, उसके आगे हमको न जोड़ के नया वर्ड बना देना है। तो पहला है नंद, नंद में न लगाएंगे तो नंदन। फिर है चंद, तो चंदन।
फिर है गुंज तो गुंजन। फिर है वंद तो वंदन। फिर है मंज तो मंजन। फिर है कुंद तो कुंदन। फिर है रंज तो रंजन। इस तरीके से हम वर्ड्स बना देंगे। उसके बाद है पहिल्या अक्षरावर अनुस्वार द्या वाचा। तो अब जितने भी वर्ड्स दिए हैं उनके पहले अल्फ़ाबेट पे हमको अनुस्वार देना है, यानी डॉट लगाना है और फिर न की आवाज़ मिलाकर उसको रीड करना है। तो पहला वर्ड है बगला, तो इसमें पहला अल्फ़ाबेट ब है, ब के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? बंगला। उसके बाद है अग तो अंग। फिर है सुदर तो सुंदर। फिर है कूपण तो कुंपण। फिर है आबा, तो यहाँ पहले अल्फ़ाबेट आ है तो आंबा। फिर है रग रंग, भुगा भुंगा, ऊंच उंच, डोगर, तो पहले अल्फ़ाबेट डो है उसमें अनुस्वार लगाएंगे तो डोंगर। इस तरीके से ये न की आवाज़ आएगी। अब इसके बाद है योग्य अक्षरांवर अनुस्वार द्या। वहाँ तो हमको कह दिया गया था कि पहले अल्फ़ाबेट पे अनुस्वार लगाना है और यहाँ हमको ढूंढ के अनुस्वार लगाना है कि कौन से सूटेबल जगह है अनुस्वार लगाने की जिससे वो सही वर्ड बन जाएगा। तो पहला दिया है आबा, तो यहाँ पर आ के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो आंबा। फिर है करवद, तो यहाँ पर व के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो करवंद। फिर है जगल, तो ज के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो जंगल। फिर है सगीत, तो स के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो संगीत। फिर है आनंद, तो न के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो आनंद। फिर है भुगा, तो भू के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो भूंगा। फिर है तोड़, तो तो के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो तोंड। फिर है सफरचद, तो च के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो सफरचंद। फिर है भाडण, तो भा के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो भांडण। फिर है पतग, तो त के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे तो ये हो जाएगा पतंग। इस तरीके से सही वर्ड्स पर हम अनुस्वार लगा के उसको रीड करेंगे। अब लास्ट में है खालील प्रश्नांची उत्तरे लिहा। Answer the following questions. प्रश्न एक, मेरीला काय सापडले? मेरी को क्या मिला? तो उत्तर, मेरीला भिंगरी सापडली। मेरी को एक भंवरा मिला। प्रश्न दोन, भिंगरी कशी फिरवली? उस भिंगरी को, भंवरे को मैरी ने कैसा फिराया? तो उत्तर, भिंगरी गरगर फिरवली। भिंगरी को गर गर करके फिराया। प्रश्न तीन, भिंगरीने कोणाला टक्कर दिली? भिंगरी ने किसको जाकर टक्कर दे दी, किससे टकरा गई? तो उत्तर, भिंगरी ने भिंतीला टक्कर दिली। भिंगरी दीवार से जाकर टकरा गई।
तो यहाँ ये Question Answers ख़त्म हो गए। इसको अच्छे से अपने बुक्स में लिख लो। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।